नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल OMPRAKASH Bind Ag पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, हम लोग विशेष रूप से देखते हैं PGCGHAZIPUR के लिए BSc Agriculture और MSc Agriculture Entrance Exam 2023 के लिए मुख्य रूप से इस वीडियो को बनाते हैं और इस प्रश्न को यहाँ पर सम्मिलित करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं, केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान स्थित है। Central Tobacco Research Institute is located at. पहला ऑप्शन उदयपुर, दूसरा ऑप्शन कासरगोड, तीसरा ऑप्शन रहमान खेड़ा और चौथा ऑप्शन राजमुद्री राजमुंद्री। तो इसका सही ऑप्शन डी है राजमुंद्री, तेलंगाना में। अगला प्रश्न है, मृदा का सक्रिय घटक है। The active component of soil is. पहला ऑप्शन मृत्तिका क्ले, दूसरा ऑप्शन बजरीला ग्रेवेल और तीसरा ऑप्शन रेत सैंड और चौथा ऑप्शन है साद मिल्ड है। तो इसका सही ऑप्शन ए है मृत्तिका क्ले। मृदा का सक्रिय घटक मृत्तिका है। अगला प्रश्न, गोबर की खाद बनाने वाली नाली विधि प्रतिपादन की थी। The drain method for composting cow dung was rendered by. पहला ऑप्शन सुब्बा राव ने, दूसरा ऑप्शन सी एन आचार्य ने, तीसरा ऑप्शन विश्वा ने और चौथा ऑप्शन बियर ने। तो इसका सही ऑप्शन बी है सी एन आचार्य ने। अगला प्रश्न है, पौधों में जल ऊपर की ओर ले ले जाता है। Water moves upward in plants. अर्थात इसमें से बताना है ऑप्शन में से कि कौन सा इसमें उत्तक है या फिर कौन सा इसमें से जो ऑप्शन है कि पौधे के जो जल है वह ऊपर भाग तक पहुंचाता है जल को। तो ऑप्शन क्रमशः देख लेते हैं, कैम्बियम, दूसरा है फ्लोएम, तीसरा ऑप्शन है जाइलम और चौथा ऑप्शन है अंतःस्थ त्वचा इंडोडर्म।
तो इसका सही ऑप्शन सी है, जाइलम द्वारा नीचे से जल ऊपर की तरफ पहुंचाया जाता है, ले जाया जाता है और जो भोजन बनता है पत्तियों से निर्माण होता है पौधों के अन्य भाग तक फ्लोएम द्वारा पहुंचाया जाता है या फिर ले जाया जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय बीज अधिनियम पारित किया गया वर्ष। Indian Seeds Act was passed in the year. पहला ऑप्शन उन्नीस सौ बावन में, दूसरा ऑप्शन उन्नीस सौ उनसठ में, तीसरा ऑप्शन उन्नीस सौ छाछठ में, चौथा ऑप्शन उन्नीस सौ उन्यासी में। तो इसका सही ऑप्शन सी उन्नीस सौ छाछठ में। अगला प्रश्न है, जिब्रेलिक अम्ल को सर्वप्रथम खोजा गया था। Gibberellic acid was first discovered. पहला ऑप्शन जंतुओं से फ्रॉम एनिमल्स, दूसरा ऑप्शन दूसरा ऑप्शन संश्लेषण में इन सिंथेसिस और तीसरा ऑप्शन है खनिजों से फ्रॉम मिनरल्स, चौथा ऑप्शन कवक से फ्रॉम फंगस। तो इसका सही ऑप्शन डी है, कवक से इसे प्राप्त किया गया था, प्रथम सर्वप्रथम खोजा गया था फ्रॉम फंगस से, अर्थात इसे कवक से सर्वप्रथम खोजा गया था। अगला प्रश्न है, गेहूं का पुष्पक्रम होता है। The inflorescence of wheat is. पहला ऑप्शन अनुसूकियों की सूखी प्रकार का, जिसे हेमलॉक कहते हैं, और बी ऑप्शन है असीमाक्षी प्रकार का इनफानाइट सीमल, तीसरा ऑप्शन है सेपेडिक्स और चौथा ऑप्शन है अम्बेल प्रकार का, जिसे एम्बलेट कहते हैं। तो इसका सही ऑप्शन सी है सेपेडिक्स। अगला प्रश्न है, गेहूं ट्रिटिकम एस्टिवम एक डॉट डॉट पौधा है। यहाँ पर जो खाली स्थान इसे भरना है। Wheat Triticum aestivum is a dot dot plant. पहला ऑप्शन है द्विगुणित डिप्लॉयड, दूसरा ऑप्शन है चतुर्गुणित टेट्राप्लॉयड, तीसरा ऑप्शन है हेक्साप्लॉयड जिसे षटगुणित कहते हैं, चौथा ऑप्शन इनमें से कोई नहीं, नॉन ऑफ this.
तो इसका सही ऑप्शन सी है हेक्साप्लॉयड। गेहूं एक प्रकार का हेक्साप्लॉयड पौधा है जो मुख्य रूप से भारत में ही उगाया जाता है। अगला प्रश्न है, बाजरा में परागण होता है। Pollination takes place in millet और बाजरा। पहला ऑप्शन स्वपरागण सेल्फ पॉलिनेशन, दूसरा ऑप्शन पर परागण क्रॉस पॉलिनेशन, तीसरा ऑप्शन है उपरोक्त दोनों बोथ ऑफ द एबव, चौथा ऑप्शन इनमें से कोई नहीं नॉन ऑफ दीज. तो इसका सही ऑप्शन बी है क्रॉस पॉलिनेशन। दोस्तों इसमें एक समस्या पाई जाती है, इसलिए इसमें क्रॉस पॉलिनेशन होता है जो अभिन्न अभिन्न काल परिपक्वता पाई जाती है, जो प्रोटोगाइनी के कारण यह होता है। अगला प्रश्न है और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, रसारोहण के लिए कोहेसिव बल सिद्धांत प्रतिपादित किया था। Cohesive force theory for secession sensation was propounded by. पहला ऑप्शन है बोस बोस ने, दूसरा ऑप्शन है हिल ने, और तीसरा ऑप्शन है गोल्डीवेस्की ने, और चौथा ऑप्शन है डिक्सन व जोली ने। दोस्तों दोस्तों इसे बताना है कि जो रसारोहण होता है अर्थात जो पौधे अपना जो भोजन ग्रहण करता है भूमि से, तो किस सिद्धांत जो कोहेसिव बल है किस सिद्धांत ये जो सिद्धांत है इसे कौन प्रतिपादित किया था वही बताना है इसमें ऑप्शन के अनुसार। इसका सही ऑप्शन डी है डिक्सन व जोली ने। इसका सही ऑप्शन डी है। दोस्तों जो प्रश्न है उसके ऑप्शन के अनुसार यहाँ पर आंसर दिया गया है ए बी सी डी करके। और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो का PDF प्राप्त करने के लिए Telegram channel को ज्वाइन करें, वहाँ से PDF प्राप्त करेंगे और इसका जो लिंक है इस वीडियो के नीचे मिलेगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें।